आप सुनने जा रहे हैं आमान मा पुरुशों की मान कानिया आज की कानी है मा भारत के उपर आज की कानी का शीशक है क्रोद मा भारत में कता आती है कि एक बर कृष्ण बलराम और सात्य की यात्रा पर निकले पर गण्तव्य तक पहुचने से पूर्वी रात हो गई और उन्होंने रात एक जंगल में बिताने का निण्णे किया जंगल घना और भयानक था अथा तीनों ने मिलकर निन्य किया कि वे बारी बारी से पहरा देंगे प्रथम प्रहर में जागने की बारी सात्यकी की थी और अभी प्रहर में प्रारम भी हुआ था कि एक राक्षष ने सात्यकी पर हमला कर दिया सात्यकी अपने शौरे के लिए प्रशित थे इसलिए उन्हें राक्षर के दुसास पर क्रोध आ गया पर सात्यकी क्रोध में उस राक्षर से जितना जूचते उसका शरीर उतना ही बड़ा होता जाता अंततर थक हार कर सात्यकी ने उस राक्षर से हार मान ली सात्यकी के बाद पहरा देने की बारी बलराम की थी और उनके साथ भी इस घटना की पुन्रावरती हुई अंत में जब भगवान शी कृष्ण की बारी आई तो राक्षर्स ने पूर्व की भाती उन पर भी प्रयाहार किया किन्तु भगवान उस पर क्रोध करने के बजाए हस्ते हस्ते उसे लड़ने लगे इस बार राक्षर्स अपने को हारता देखकर उत्तेजित होने लगा वे जितना खीजता उतना ही उसका शरीर छोटा होता जाता और धीरे धीरे वे एक मच्छर के बराबर रह गया श्री कृष्ण ने उसको पकड़ कर अपने अंगवस्त्र में बान लिया और सुबह होने पर उसको सात्य की एवं बलराम को दिखाते हुए बोला देखो यह जहा तुमारा राक्षर्स यह और कुछ नहीं बलकि हमारा क्रोध ही है जितना क्रोध भड़ता है उतनी ही असुर्ता बढ़ती है और जैसे सात्य विक्ता बढ़ती है वैसे वैसे दूराचार का अंत होता है इस काहनी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि क्रोध हमेशा इनसान को तब आता है जब वो अपने आपको कमजोर वहारा हुआ पाता है